साथियो नमस्कार स्वागत है आपका आपके अपने योटूब चैनल पर साथियो आज की वीडियो रीट लेवल सेकंड इंगलिस के कंडिडेट्स के लिए रहने वाली है अगर आप read level second English के candidates हो तो इस वीडियो को last तक जरूर देखेगा और अपने साथियो तक भी पहुंचाईएगा ये भी इस वीडियो में अपन जानने वाले हैं और साथ में अपन ये भी जानने वाले हैं कि मुख्य उत्तर की में से person मिलाने पर कितने person गलत हुए कि पहले आपने जो उप्तर मिलाए थे वो कोचिंग वाली की के अनुसार मिलाए थे और मैन की आने के बाद ओफिशियल की आने के बाद कितने पर्सनों गलत हो रहे हैं या बढ़ रहे हैं उसके बाद cut-off फर इसका क्या असर पड़ेगा वो भी अपन जानने वाले हैं और क्या read levels second English से पहले first grade और second grade को joining मिल सकती है वो भी इस वीडियो में अपन चर्चा करने वाले हैं और क्या cut-off रहेगी वो भी वीडियो में जानेंगे तो last तक जरूर बनी रहिएगा वीडियो क पर आप नए हो तो चैनल को subscribe कर दीजिएगा और bell icon को दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियो जैसे ही upload की जाए सबसे पहले उसका notification आपके पास पहुंच जाए तो साथियो अपन आगे बढ़ते हैं अब देखिए सबसे पहले जो objection लगी है वो इस person पे लिखिए है साथ सा आपको ये भी बता देता हूँ कि कौन से question में यानि की result है वो अलग देखने को मिल सकता है जैसे ये person है stop tell me what really happened ये beating in the bush इसमें दो option यानि की coaching वालों ने मान रखा था एक beating about the bush और एक beating around the bush और जो board ने माना है वो माना है beating around the bush तो साथियो ये जो question है इस पे खूब सारी आप आपतियां लगी है और कौन से option पे beating about the bush तो इसका देखिए वेसे देखें तो C और D दोनों सही है option C भी सही है और D भी सही है इसलिए आपतियां लगी है इस पे और इस person का क्या असर होगा साथियो मैं अभी आपको बता देता हूँ जिनका around यानि करके आए है वो तो सही है about वाला भी सही है और इसको change करना पड़ेगा और इसका final result साथ यो इस तरह से निकलेगा क्योंकि negative marking होगी paper के अंदर तो double option यानि की होती कम chance है कि इसमें double option मान लिया जाए डबल option नहीं माना जाएगा तो इस person को delete किया जाएगा तो delete करेंगे तो जिनका सही हो रहा है ध्यान वाले में तो वो दो नमर है वो क्या हो जाएंगे कम हो जाएंगे और about जिनोंने आनिकी किया है और जिनका negative में गए थे तो वो थोड़ा सा असर पर जाएगा कि वो negative से बच जाएगा तो ये question मान के चलिए साथियो इसमें ये question delete होने के संभावना है अब कई साथी ऐसे कहे कि नई इसके दो option माने जाएंगे तो साथियो मापको बता दूँ जो ये जो board है जो अपना ये जो read का exam करूए था ये double option बहुत कम यानिकी मानता है अगर double option की situation आती है वहाँ पे question को delete ही करता है तो एक year delete हो जाएगा ये मान के चलिए जिनोंने around किया था वो ये मान लीजि अब देखिए एक question ये है साथियो आपके सामने कि which of the following is not applicable of the demirid of bilingual method तो इसमें देखिए इसमें जो यानिकी question है वो आप देखिए इसके अंदर जो board ने माना है वो option C माना है learners may not relay more on their language first तो साथियो इस पर भी आपति लगी है और इस पर जो आपति लगी है वो D option पे लगी है हालांकि ये question है साथियो मेरे को इसा लग रहा है कि इसमें कोई fair बदल नहीं होने वाला है आपतियां जरूर लगी है खूब आपतियां लगी है कि teacher है क्योंकि जो B8 की जो option same to same दे रखे हैं और उसके अंदर क्या नहीं दे रखा है उसमें note नहीं दे रखा है और इसमें यही पूछा है वो demerit के च्यार option दे रखे थे इसमें यह पूछा है कि कौन सा demerit के लिए applicable नहीं है तो सही माइने में देखा जाए तो साथियो ये C सही है लेकिन जो g help जो गलत हो है उनका कुछ भला हो जाए वरना ज्यादा यह मानके चलिए कि इसमें कोई संभावना नहीं लग रही है मेरे को अगर हो जाता है तो अच्छी बात है अब आगे देखिए आगे बढ़ते हैं कि which of the following statement is not correct true या true with regard to audio lingual method इसमें board ने a option माना है और लगबग a ही अलांकि B पे लगा है कुछ objections के लिए प्रूफ भी आने की लगा है लेकिन जो प्रूफ लगए गया है वो जहां तक याने की मैंने समझा है वो प्रूफ ज्यादा याने की set नहीं कर रहा है इस पे अगर हो जाए तो अलग बात है लेकिन यह मानके चलिए इसका option A ही रहने वाला है और यह जो उपर वाला बताया था इसका C रहने वाला है मेरा यह मानना है हाँ beat about the जो bush वाला है वो जरूर 100% delete होगा उसके बाद देखिए और कौन सा delete हो सकता है यह देखिए साथियो इस पे board ने देखिए जो answer माना था यह distributed का gave away माना था और इसका क्या है gave out दूस about the bush होगा beat around की जिगए beat about the bush होगा तो यह भी आप 100% मान के चलिए कि जिनोंने gave out किया है वो भी सही होगा क्योंकि दोनों dictionary के अंदर दे रखा है या तो उसका भी कुछ नहीं होगा अगर उसका कुछ नहीं होता है तो उसका भी कुछ नहीं होगा अगर उसको delete किया जाता है beat around the boost की जगे beat about को मान ले लिया जाता है तो उसको अगर delete किया जाता है तो ये person भी delete होगा अगर उसमें by chance double option मान ले beat around और beat about तो ये मान के चलिए इस question के अंदर भी double option 100% माना जाएगा पर मेरे को ये लग रहा है एक तो ये person जो gave out और gave away दो option है ये delete होगा और एक जो दूसरा फ्रेजल वर्व थी वो दोनो delete होगे और मेरे को ये जो दोनो जो method वाले हैं teaching method वाले उसमें कम संभावना लग रही है अगर आपकी किश्मत अच्छी होगी तो हो सकता है लेकिन ये दो question मान के चलिए अगर उस पे कुछ फरक नहीं पड़ेगा तो इस पे भी कुछ नहीं फरक पड़ेगा अगर वो बदलता है तो ये भी बदलेगा ये मान के आप ही चलिए आगे बढ़ते हैं आगे देखिए एक question इस पर भी लगी है इस पर भी आपती लगी है और और बोर्ड ने अलास माना है अलास पूर बिमला इस डेट तो साथियों देखिए वैसे ये जो exclamatory यानि की कौन सा यानि की correct है इसमे sentence यानि की दे रखा था अगर सही मामलों में यानि की साथियों आप देखे तो exclamatory यानि की जो sentence होता है उसमे exclamatory mark आता है और इसके अंदर अलास के आगे exclamatory mark नहीं दिया है वैसे तो ये सही है अलास है अलास सही इसमें है option D सही माना है लेकिन जिनोंने आपती लगाई है और वो बाईचांस पॉइंटों से रह रहा है इस क्योशन के आदार पे तो ये क्योशन भी court में जाएगा अलास सही है इसमें no doubt लेकिन अलास के आगे exclamatory mark देना चाहिए था ये क्या बोल सकते हैं बहुत सारे student इसमें confused हुए है तो इसमें benefit मिल सकता है अलास कि कम संभावना है लेकिन इसका benefit कब मिल सकता है उन students को मिल सकता है जिनोंने इस पे आपत्ती लगाई है क्योंकि ये delete नहीं होने वाला है आपत्ती लगाई है और बाइचांस वो पॉइंटों में रह गया है selection होने की दोड में है तो वो court में जाएगा और court last में आने की decision ये ही लेगा कि इसका जो frame है question frame में वो गलत हुआ है क्योंकि अलास के आगे क्या आना चाहिए था exclamatory mark आना चाहिए था तो उस particular यानि की candidates को इफाइदा मिलेगा ने की सभी candidates को वैसे ये सही है exclamatory mark होना चाहिए ये जहां तक आपने या मैंने पढ़ा है तो आपने देखा होगा exclamatory यानि की चीन के अंदर अब ये देखिए अब आगे बढ़ते हैं एक देखिए रास्तान में कितने कर्शी विग्यान के अंदर है साथियो ये जो question है ये 100% delete होगा क्योंकि वर्तमान में 47 है और board ने माना है 45 तो ये मान के चलिए ये 100% delete होगा मतलब दो question होगे fragile verb वाले delete और एक ये मान के चलिए ये delete होगा जिनकी पहली यानि के priority है delete किये जाने की तो तीन question ऐसे हैं अब आगे बढ़ते हैं जिन पर आपत्ती लगी है जैसे रास्तान के कौन से जिलेम बान गंगा नदी बेसिन का सरवादिक परतिसत भाग इस्तित है board ने भरतपूर माना है और भोग सारे candidates जैपूर मना रहे हैं तो सातियों मा आपको बता दू इसका भरतपूर ही होगा जैपूर ओने की भोग ही कम संभावना है आपति जरूर लगी है लेकिन इसका कोई फल आपको नहीं मिलने वाला है जिनोंने भरतपूर किया है वो ही सही माना जाएगा आपतियां जरूर लगी है objections तो कोई भी लगा सकता है लेकिन अब उस पर यानिकी जो final result आएगा तो जहां तक मेरा मानना है तो इसमें कोई फेर बदल नहीं होगा आगे बढ़ते हैं देखिए इस के उसन पर भी आपति लगी है बोड ने धाई सो से तिन सो यानिकी मिटर माना है और इसमें आपति लगी है और मेरे को नहीं लगता कि इसमें भी कोई फेर बदल होगा और यही उत्तर माना जाएगा आगे बढ़ते हैं थोड़ा और इस पर भी देखिए बुंदी रियासत के बरड किसान अंदोलन के नेता कौन थे इसमें आनिकी देखिए बोड ने माना है निवनाराम सर्माने ने नूराम सर्माने और एक उप्षन देखिए जो NCRT की बुकाउस में राम नाराम चोदरी भी है तो साथियो इस परसन पर भी तलवार लटकी हुई है तो यह भी मान के चलिए डवल उप्षन तो यानिकी यह मानिए कि यह जो करमचारी बोर्ड है वो मानता ही नहीं है वो क्योशन को सिधा डिलिट करता है जिनोंने ने नाराम किया है और राम नारायन चोदरी अगर मान लिया जाता है तो वो मानिए कि अपना क्योशन और जो दो नमर है वो कम कर लीजिए गेव अवे वाले में से यानिकी कम कर लीजी और दो नम्मर इसमें से कर लिए क्यूंकि ज़्यादातर लोगों ने गेववे किया है और इसमें निवनाराम किया है और इसका भी अगर बोर्ड मानता है तो मान के चलिए इसमें भी आपको नुक्षान हो शकता है और जो नेगेटिव में गया है उसको यानिकी हो शकता है कुछ यानिकी फाइदा मिलजे एक देखिये यह क्यूशन है कि निमनांकित में से 20 वी स्थाबदी में सरवादिक तापान में अंकित गया है तो इसका बोर्ड ने अलवर माना है वो अलवर सही रहेगा तो यह मान के चलिए तीन चार क्योशन चार क्योशने से हैं जिन पे आपको फाइदा मिलेगा जिनके नमबर बन रहे हैं वो कम भी जा सकते हैं और थोड़े से बढ़ भी सकते हैं अलांकि ज़्यादा फरक नहीं पड़ेगा अब सातियों अपने बात करें यह अपनी आंसर की जो आपती वाले जो परसं थे वो हो गए अब बात करते हैं कि कितने परसं यानि की तक लोगों के गलत हुए हैं तो सातियों बता दूँ जिन सातियों के परसं कोचिंग वाली की के अनुसार सही हो रहे थे उन से ओफिशल की से चार से पांच परसन 90% कंडिडेट्स ऐसे हैं जिनके मेरे पास मेसेज आए हैं या में परसनल जानकारी मेंने जुटाई हैं तो चार से पांच परसन ऐसे परसन है जिनके अनकी गलत हुए है तो 4-5 परसन है सौभावी कुरूप से यह मान के चलिए कि merit में कटोप में असर पड़ेगा अब कितना असर पड़ेगा यह देखने वाली बात है लेकिन यह मान के चलिए कि असर जरूर पड़ेगा जहां तक मैंने जो कटोप बताई थी साथियों यह बताई थी जो कि आपके सामने है और मैं यह मानता हूँ हाँ इससे थोड़ा सा फेर बदल हो सकता है और फेर बदल होना भी चाहिए होना इसलिए चाहिए क्योंकि 1st grade का result अब 2-4 दिनों में शुरू हो जाएगा और 2nd grade की भी answer की जारी कर दी गई है आप पतियां भी मांग ली गई है तो जहां तक मेरा मानना है कि read से पहले पहले 2nd grade का result भी आ जाएगा और 1st grade का result भी आ जाएगा और इन दोनों को यह जोइनिंग अगर मिल जाती है मतलब मेरा मानना है personally कि 2nd grade का result आ जाएगा जोइनिंग पता नहीं होगी या नहीं होगी लेकि result जरूर जाएगा अगर उन दोनों का result आ करके क्योंकि आपतियां मांग ली है तो कम से कम यानि 20-25 दिनों के अंदर pressure परी है उन पे डेली यानि के आंदोलन भी यानि किया जा रहे हैं उन दोनों का जरूर होगा अब बात करते हैं cut of last में मैंने ये बताई थी जनरल की 94 से 98 थोड़ा बहुत असर होश रखता है होना चाहिए और अगर ये मान के चलिए कि अगर 2nd grade और 1st grade की जोइनिंग दी जाती है तो बहुँ ज़्यदा असर भी आपको देखने हों मिलेगा तो ये पहले वाली यानि जो मैंने बताई थी वो कटोप है इससे थोड़ा बहुत ही मान के चलिए अगर आप इससे थोड़ा बहुत नीचे हो तो आप मान सकते हो कि आप उस दोड़ के अंदर है तो साथियो ये मेरा एक प्रेडिक्शन एक अनुमान था उमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी आपका क्या राय है कितनी कटोप जा सकती है कितने नमर बन रहे हैं वीडियो के अंदर कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताईएगा और आपने कौन-कौन से परसनों पे आप पतियां लगाई है इन परसनों के अलावा और भी कोई परसन है क्या जिन पे आप पति लगी है वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा वीडियो के देखने के लिए दन्यवाद, thank you very much